माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपका अपने चैनल Neeta Vikram में स्वागत करती हूँ। आपके जीवन में यदि कोई दुख, कष्ट, तकलीफ है, आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो ऐसे में भोलेनाथ की कृपा आप पे होने वाली है। शिव पुराण में वर्णित हर उपाय अपने आप में मनुष्य के जीवन में मृत संजीवनी मंत्र के समान कार्य करता है, यानी हर प्रकार के दुख को दूर कर देने वाला है। ऐसे में सोमवार के दिन आने वाली अष्टमी का और चतुर्दशी तिथि का विशेष महत्व पूरे शिव पुराण में वर्णित है। भोलेनाथ ने स्वयं इस ग्रंथ में ऐसी कई बातें हमें बताई हैं, जिनके करने मात्र से आपके जीवन के बड़े बड़े दुख कष्ट दूर हो जाते हैं और सफलता मिलने लगती है। ये बात मैं दावे के साथ आपको बता रही हूँ कि सोमवार के दिन जब अष्टमी की तिथि होती है तो संपूर्ण कार्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए आप छोटे से छोटा उपाय भी यदि कर लेते हैं तो आपका जीवन सफल हो जाता है। देखिए, सोमवार के दिन का विशेष महत्व इसलिए है क्योंकि इस दिन पे भोलेनाथ का पूजन होता है और अष्टमी की तिथि को भैरव अष्टमी, दुर्गा अष्टमी इन नामों से जाना जाता है। जब सोमवार के दिन पे ही यह तिथि आ जाती है तो इस दिन भोलेनाथ का भैरव स्वरूप, माँ दुर्गा स्वरूप और भोलेनाथ स्वयं आपकी हर इच्छा की पूर्ति करते हैं। तो देखिए, जीवन के कष्ट दूर करने और सफलता प्राप्ति के लिए इस दिन का जो महत्व है वह शिव पुराण में कई गुना बताया गया है। आज मैं आपको जो उपाय बताऊंगी उसे आप ध्यान से सुनिएगा और वीडियो को पूरा आखिर तक देखिएगा, तभी आप उपाय सही से कर पाएंगे। और आप जब चैनल पे आते हैं तो चैनल ज़रूर लाइक करें, वीडियो को और सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि यह जानकारी सब शास्त्रों में वर्णित है। मैं आपको बताती हूँ जिससे कि आपकी दुख तकलीफ़ें दूर हो जाएं। देखिए, मृत्युलोक में मनुष्यों के जीवन में कष्ट होना उनके कर्मों का फल है, क्योंकि मनुष्य कई प्रकार की गलतियां करते हैं जिसके कारण उन्हें कई प्रकार से कष्टों को सहन करना पड़ता है। कर्म विपाक संहिता भी एक ग्रंथ है जिसमें मनुष्य के पूरे संपूर्ण जीवन का विवरण भोलेनाथ ने पहले ही बताया हुआ है। साथ में ऐसे अचूक उपाय बताए हुए हैं जिनको करने से मनुष्य नाना प्रकार के कष्टों से मुक्ति भी पा लेते हैं। यानी शिवजी अपने आप में सर्वव्यापी हैं, शिवजी अनंत हैं और उनका पूजन करना ही मानव जीवन के हर कष्ट को दूर कर सकता है। ऐसे में सोमवार के दिन पे अष्टमी की तिथि होने पे शिवजी हमें क्या करने के लिए कहते हैं? शिवजी बताते हैं कि यह दिन संपूर्ण मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाला है। इस दिन पे आप सभी को अपने घर में खीर का प्रसाद बनाना चाहिए और उसमें थोड़ा सा घी मिलाना चाहिए। ऐसे व्यक्ति जो इस दिन पे किसी मनोकामना को पूरा करना चाहते हैं उन्हें व्रत रखना चाहिए। देखिए, स्वयं शिवजी ने इस बात का विवरण करा है तो इसमें कोई संशय नहीं होना चाहिए कि यदि यही नियम करे जाएंगे तो हमारी मनोकामना पूरी हो जाएगी।
जो लोग चाहते हैं उनकी कोई भी इच्छा वो पूरी हो जाए, वह इस दिन पे नमक के बिना भोजन करके व्रत रखें, यानी आपको बिल्कुल भी नमक नहीं खाना है, क्योंकि जब तक का हमारे शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। माता पार्वती ने भी कठोर तप को करा, भोलेनाथ ने उन्हें प्रसन्न होकर पति स्वरूप में प्राप्त होने का आशीर्वाद दिया। इस प्रकार से तप की महिमा का वर्णन जितना करा जाए वह कम है। आगे आप सब बहुत समझदार हैं, आप सब अलग-अलग व्रतों को रखते हैं, पूजा पाठ भी करते हैं और भगवान में श्रद्धा भी रखते हैं। यदि आप चाहते हैं आपकी इच्छा पूरी हो तो इस दिन पे आपको बिना नमक के भोजन करके व्रत रखना चाहिए। दिन के समय आप केला, सेब, आलू का हलवा, इस प्रकार का कुछ भी पकवान खा सकते हैं। शाम के समय पे खीर बनाएं, खीर चावल की बना सकते हैं, मखाने की बना सकते हैं, साबूदाना, जो भी खीर आप बना पाएँ वह बनाएं। हो सके तो खीर में थोड़ा मिश्री डालें और घी डालें। इसके बाद आपको देखिए, मैं मुझे समझ में आता है कि आप में से अधिकतर लोग मंदिर नहीं जा पाते, तो आप घर में भी इस उपाय को कर सकते हैं, परंतु जब हम कोई विशेष पूजन अर्चन मंदिर जाके करते हैं तो उसका शुभ फल हमें बहुत जल्दी मिल जाता है। यदि आप मंदिर नहीं जा सकते तो बिल्कुल मन छोटा करने की ज़रूरत नहीं है, आप घर में बैठ के भी शिवलिंग के सामने यह पूजा पाठ करें और इस उपाय को करें। शिवलिंग के सामने आप चाहे मंदिर जाएं चाहे घर में, यह पूरा प्रसाद भोग रखें और आपके पास देखिए, मैं आपको तीन चीज़ें बता रही हूँ, तीनों ही चीज़ें शिव पुराण में वर्णित हैं, आपको मिल जाएं तो आप इनका प्रयोग पूजन में ज़रूर करें। काले उड़द के दाने, काले उड़द के दाने जो होते हैं यह आपके कष्टों को दिखाते हैं, आपके कर्मों को दिखाते हैं। जब यह आप भोलेनाथ पे अर्पित करते हैं तो यह अपने आप में पवित्र हो जाते हैं, यानी आपके कष्ट सुख में बदल जाते हैं, आपके द्वारा करी हुई गलतियां क्षमा हो जाती हैं और आपके कर्मों की शुद्धि भी हो जाती है। अब यदि किसी के पास 108 काले उड़द के दाने हैं तो वह उन्हें हाथों में ले ले और शिव मंत्र का जाप करे। यह पूजन आपको शाम में प्रदोष काल के समय पे करना है। आप प्रदोष काल में अपने घर में स्नान करके सफ़ेद और हल्के रंग के वस्त्रों को धारण करके अपने घर के सामने दीपक इत्यादि लगा के बैठ जाएं या मंदिर जाएं, वहां बैठ जाएं। हाथ में यह काले उड़द के दाने ले लें। जिन लोगों को ये काले उड़द के दाने ना मिल पाए वह मन छोटा ना करें। देखिए, काले उड़द के दाने उसी प्रकार हैं जैसे कि शमी पत्र है। शमी पत्र की महिमा का वर्णन बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि शमी पत्र को कई हज़ार बेलपत्रों के बराबर माना गया है। एक शमी पत्र कई हज़ार बेलपत्रों के बराबर है। तो ऐसे में यदि हम 11 शमी पत्र हाथ में ले लेते हैं तो हमारे जन्म जन्मांतर के जो भी कर्म हैं उनकी शुद्धि होने लगती है।
आप या तो काली उड़द के दाने ले लें या बेल या शमी पत्र ले लें। जिनको ये दोनों ही चीज़ें ना मिले, वह अखंडित चावल यानी साबुत चावल के इकतीस दाने लेके भी इस उपाय को कर सकते हैं। तीनों में से जो भी चीज़ आपको मिल जाए आप वो ले लें। देखिए 108 काली उड़द के दाने, 11 शमी पत्र या 31 चावल के दाने अपने हाथ में ले लें और भोलेनाथ के मंत्र का जाप करें। भोलेनाथ का एक ही मंत्र पूरे शिव पुराण में वर्णित है, जो है पंचाक्षरीय मंत्र, नमः शिवाय। इस मंत्र को जब पुरुष बोलेंगे तो वह ओम पहले लगाएंगे, ओम नमः शिवाय, और जब स्त्रियां बोलेंगी तो वह बोलेंगी नमः शिवाय ओम। आप इसका पांच माला जाप करिए। अब माला आप रुद्राक्ष की ले सकते हैं। जिन लोगों के पास माला नहीं है वह कम से कम 20 मिनट से लेके 25 मिनट ओम नमः शिवाय इस प्रकार यह मंत्र बोलें और इन उड़द के दालों के दानों को अपने हाथ में रखे रहें और आप अपनी मनोकामना के बारे में दृढ़ विश्वास करें कि भोलेनाथ आपकी इच्छा को पूरा कर रहे हैं और सिर्फ भोलेनाथ का ध्यान करें। क्योंकि देखिए, संसार में सब कुछ प्राप्त करा जा सकता है, ये सब शिव रूप है और शिव अपने रूप में अलग-अलग तरह से हमें हर चीज़ें देते हैं। तो इसमें जब तब साधना करते वक्त जब ईश्वर के ध्यान में हम होते हैं तो हमारी जो सूक्ष्म, हमारे अंदर जो सूक्ष्म शरीर होता है, जो हमारी जीवात्मा होती है, वो स्वयं ईश्वर से आशीर्वाद प्राप्त करने लगती है। इसके बाद यह जब अभिमंत्रित हो जाएंगे काले उड़द के दाने, आप इन्हें भोलेनाथ के ऊपर 108 काली उड़द के दाने अर्पित कर दें। देखिए, यह महापुण्य कार्य आप जब कर रहे हैं तो आपको पूरा विश्वास होना चाहिए कि शिव पुराण, पुराण में वर्णित यह जो उपाय है यह आपके कष्टों को दूर करेगा। जैसे माता पार्वती को भोलेनाथ ने स्वयं वर रूप में प्राप्त होने का वरदान दिया, जिस प्रकार से अलग-अलग समय पे अलग-अलग लोगों ने भोलेनाथ का जप पूजन अर्चन करके उनसे अपने लिए आशीर्वाद प्राप्त करा, वैसे ही आपकी भी मनोकामना इस उपाय को करने से पूरी हो जाएगी। और उसके बाद यह उड़द की दाल के दाने आप भोलेनाथ के ऊपर चढ़ा दें। सबसे अच्छा यह होगा कि आप शिवलिंग पे चढ़ाएं, क्योंकि निराकार रूप में शिव जी का पूजन करने का विशेष महत्व शिव पुराण में वर्णित है। शिवलिंग के ऊपर इन दानों को चढ़ा दें। दाने यदि नहीं हैं उसके जगह शमी पत्र हैं तो शमी पत्र चढ़ाएं, या फिर चावल हैं तो चावल चढ़ा दें। इसके बाद जो खीर आपने भोग प्रसाद बनाई है वह शाम के समय ग्रहण करें। इस प्रकार से जो लोग ये व्रत करते हैं और शाम के समय घी युक्त खीर का भोजन ग्रहण करते हैं, उनकी हर मनोकामना ज़रूर पूरी हो जाती है। देखिए, सभी उपाय अपने आप में विशेष महत्व रखते हैं और ये जो खीर का प्रसाद है ये आपके पूरे दिन के जप तक का फल है। तो बिल्कुल वैसे ही इसे प्रसाद स्वरूप खाएं जैसे कि भगवान भोलेनाथ ने आपकी हर इच्छा पूरी करी हो।
देखिए, आप इस कलयुग में यदि भोलेनाथ पे विश्वास रखते हैं और इन उपायों को कर लेते हैं तो ऐसा कोई कार्य नहीं है जो असंभव हो जाए। कार्यों की सफलता भोलेनाथ के आशीर्वाद आपको ज़रूर मिलता है और श्रद्धा भक्ति आपके अंदर होनी चाहिए, क्योंकि बिना श्रद्धा से करा हुआ हर उपाय निष्फल हो जाता है। भोलेनाथ की पूजा करते समय सबसे पहले भोलेनाथ पे थोड़ा जल अर्पित करें, सफ़ेद रंग का चंदन लगाएं, थोड़ी सी भभूत या फिर भस्मी ज़रूर चढ़ाएं, उसके बाद बेलपत्री चढ़ा के प्रसाद इत्यादि चढ़ा के पूजन अर्चन करें। क्योंकि मैंने आपको पूरा जो उपाय बताया है वो संक्षिप्त तौर पे बताया है और पूजा भी बता दी है, तो आशा करती हूँ इस उपाय और पूजन को करके आप अपनी हर मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं। भोलेनाथ पे तुलसी नहीं चढ़ाई जाती, भोलेनाथ पे हल्दी नहीं चढ़ाई जाती, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। इस उपाय को करें, शीघ्र अतिशीघ्र आपकी हर इच्छा पूरी हो जाएगी। देखिए, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, इस वीडियो से अधिक से अधिक लोगों को लाभ मिले ऐसी मेरी कामना है। आगे इसी प्रकार के सभी वीडियो देखते रहने के लिए चैनल से जुड़े रहिए, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जय माता रानी।